नमस्कार मैं हूँ एडमा बाचपेई, स्वागत करती हूँ आपका चली खजाना में तो अब नया प्रोमो बाहर आया है जिसमें बिग बॉस ने MC स्टैन और शिफ को कन्फेशन रूम में कुछ बाचीत करने के लिए बुलाया है क्या बाचीत है, किस से related बाचीत है ये बताती हूँ आपको हमने एक चीज देखी, दो टीम्स के बीच में एक 9 मिनिट्स को लेके एक performance task हुआ, जिसमें सबको 9 मिनिट्स का एक अंदाजा लेके काउंट रखके closest आना था, जिसमें टीम जो अर्चना प्रियांका और शालीन वाली थी वो जीत जाती है जिसकी वज़े से जो मंडली वाली टीम है वो हार जाती है, यानि की टीम हार जाती है और जिसकी वज़ा से अब नॉमिनेशन में आ गए है मंडली के ही तीन सदस से शिफ, MC स्टान और सुंबुल, इसी चीज़ के बारे में बात करने के लिए अंदर बुलाया है MC स्टान और शिफ को, बिग बॉस ने, उन्होंने बोला कि आप लोग विक्तिम कार्ड क्यों नहीं खेल रहे हैं तो शिफ ने बोला कि जो चीज पहले ही दिन से नहीं करी, वो अब करके क्या फायदा, जिसके हम हमेशा अगेंस्ट हैं हम वो काम बिल्कुल भी नहीं करेंगे फिर बिग बॉस ने उन्हें बताया कि आप लोग जब ये आप नॉमिनेट हुए हैं उसके बाद से अभी जब आपको कनफेशन लूम में बुलाया गया है तब से लेके अभी तक साड़े तीन गंटे हो चुके हैं और सुम्बूल आपको किस तरीके का आटिट्यूट दे रही हैं किस तरीके की गिल्ट में डाल रही हैं और आप क्या कर रहे हैं उन्हें मनाते ही जा रहे हैं मनाते ही जा रहे हैं पीछे पड़े हैं बात करने के लिए क्या वो लोग आते हैं आप जब उठ की चले जाते हो रूठ की चले जाते हो तो क्या वो आपको मनाने आते हैं तो ये बिग बॉस अब मंडली में फूप डालने की कोशिश कर रहे हैं जो काम उन्हें बहुत पहले कर देना चाहिए था लेकिन उस ताइम तो बिग बॉस का एक ही कंसेंट्रेशन था प्रियांका को तोड़ना अर्चिना की बातों पर बार बार पॉइंट आउट करना अंकित को बार बार हर चीज़ पर टोकना यही सब था मंडली को कभी किसी चीज़ के लिए टोका नहीं और अब फाइनली जब गेम दो हफते में खतम होने वाला है तो बिग बॉस ने भी अपने रंग बदले हैं और मंडली को तोड़ने की शायद जिम्मेदारी इस बार उठाई है क्योंकि अभी तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि मंडली की सदस्य उन्हें एक दूसरे के बारे में जो बात करी हो वो बिग बॉस ने उनको अंदर कन्फेशन रूम में बुला के बताई हो पहली बार ऐसा हुआ सुम्बल के लिए बात कर रहे हैं सुम्बल जिस तरीके का attitude दे रही हैं तीनों लोग बैठके मतलब निम्रित शेप और MC स्टैंड तीनों लोग मिलके कह रहे थे कि ये team work था जो सुम्बल ने अच्छे से नहीं किया और ये प्यार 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 और अच्छे से patience के चकर से न वाट लग गई है ये निम्रित की जुबान जो उनोंने बोला है वो है अब आज एक फिर से team में team भी होने वाला है 50 लाख रुपे वापस आने वाले हैं कौन सी team को मिलते हैं कौन जीतता है क्योंकि torture task है जिस तरीके से निम्रित torture कर रही है torture तो दूर की बात है जो उनका facial expression है वो इतना खतरनाक है कि ऐसा cruelty होती है जो चेहरे से लगती है कि हाँ भाई इसको सिनफरत है वैसा वाला scene लग रहा है एकदम तो अब क्या होता है शिफ और MC stand और निम्रित क्या तीनों लोग मिलके सुंबुल का साथ छोड़ देंगे या फिर उनके साथ आगे बातचीत नहीं करेंगे वैसे खुद को अच्छी image दिखाने के लिए ऐसा करना तो नहीं चाहिए लेकिन अभी देखते हैं कि क्या stand उनका होता है क्योंकि आज के जो प्रक्रिया होने वाली है जो भी performance और torture टास्क होने वाला है उसमें भी टास्क में उन्हीं नहीं हराया है तो यह है नया प्रोमो नई किस्से जो बिग बॉस में होने वाले तब तक के लिए आप टेली खजाना देखते रहें और सब्सक्राइब कर दीजे थैंक यू